महात्मा गांधी जी ने कहा था, यदि गांव समाप्त हुआ तो भारत देश समाप्त हो जाएगा। Welcome back to our YouTube channel Toumir creative mind.
आदर्श गांव तेंदुआ में जीवन की भौतिक सुख सुविधाओं के साथ साथ गांव की सरलता, ईमानदारी, परस्पर सौहार्द और सामूहिक सोच जो पहले हुआ करती थी वैसे ही आज भी है। ये नज़ारा कैमूर जिला के तेंदुआ गांव का है। गांव में प्रवेश करते ही एक अलग रूप सामने आता है। सीमेंट के पक्के रास्ते, व्यवस्थित नालियाँ, ग्राम पंचायत की सुंदर इमारत और इन सबसे महत्वपूर्ण इस गांव की मजबूत शिक्षा जो इस गांव को जिला में एक खास पहचान दिलाता है। जैसा कि आपको पता है, शिक्षा किसी भी समाज का आधार होता है। तेंदुआ की धरती ने उन हस्तियों को जन्म दिया है जो इस गांव को ही नहीं बल्कि भारत देश को रिप्रेजेंट करते हैं। इस कड़ी में सबसे पहला नाम मोहम्मद ग्यासुद्दीन अंसारी जी का आता है, जो सन दो हज़ार पाँच में U P S C Union Public Service Commission की परीक्षा पास कर तेंदुआ गांव का नाम पूरे भारतवर्ष में रोशन किया है। अभी वे दिल्ली में Additional Commissioner of Income Tax at form of government में पोस्टेड हैं। दोस्तों, गर्व के साथ यह बता रहा हूं कि ग्यासुद्दीन साहब ने तेंदुआ गांव में शिक्षा की एक ऐसी क्रांति लाए जिसके बाद से इस गांव के बच्चों में शिक्षा के प्रति इतना गहरा जुड़ाव हुआ कि छह स्टूडेंट ने B P S C बिहार public service commission की परीक्षा पास कर इस गांव को एक अधिकारियों वाला, अफसरों वाला, ऑफिसर वाला गांव बना दिया है। Take for example Aftab Ansari, labour superintendent officer, Akhlaq Ansari, election commissioner, Sabir Ahmad, sale tax officer, Ahmad Ali, S D M in Saharsa, Ramesh Fahmi, S D M in Katihar, Aamir Suhail, municipal executive officer in Patna. दोस्तों, मेडिकल के क्षेत्र में डॉक्टर प्रभाकर सिंह का नाम किसी परिचय का मोहताज नहीं है। सासाराम जैसे ऐतिहासिक शहर में उनके नाम पर डॉक्टर प्रभाकर रोड बना हुआ है। यह तेंदुआ गांव के लिए बहुत गर्व की बात है। दोस्तों, मेरे gaon me एक से बढ़कर एक हस्ती हैं, जैसे Lal Saheb Singh, executive engineer in electric department in Bihar government, Khalid Ansari, junior engineer, Haji Anwar Sahab, हाजी नईमुद्दीन साहब, दोस्तों शिक्षक Magan Sharma sir, Aftab sir, Radheshyam Sharma sir, Rabbani sir, Javed Akhtar sir, Shakeel sir. यह लिस्ट बहुत लंबा है दोस्तों, इसलिए सबका नाम लेना संभव नहीं है। मैं कभी एक खास वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं अपने गांव के अचीवमेंट के बारे में आप सबको जानकारी दूंगा। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।
यह वीडियो देखने के लिए आप सबका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, यह वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और लाइक करना मत भूलिएगा, जिससे मेरा मोटिवेशन बना रहता है।